नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि क्यों हनुमान जी ने पंच मुखी रूप धारन करके प्रभु शिर्राम और लक्षमन जी की रक्षा की या जानने के लिए हमारे साथ अंग तक बने रहे आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक निवेदन है कि अपनी हार के समीप था तब इस समस्या से उबरने के लिए उसने अपने मायावी भाई अहिरावन को याद किया अहिरावन मा भवानी का परम भक्त होने के साथ साथ तंत्र मंत्र का बड़ा ग्याता था उसने अपने माया के दम पर रात्री के समय भगवान राम की सारी सेना को बेहोश कर दिया, तथा राम एवं लक्ष्मन का अपहरण करके उन्हें पता लोक ले गया, कुछ घंटे बाद जब माया का प्रभाव कम हुआ, तब विभीशन ने यह पहचान लिया, कि यह कार्य अहिरावन का है, और वह श्री राम और लक्ष्मन को अपने साथ पता लोक ले गया है, और फिर उन्होंने हनुमान जी को श्री राम और लक्ष्मन की सहायता करने के लिए पताल लोक जाने को कहा, इसके बाद हनुमान जी श्री राम और लक्ष्मन की तलाश में पताल लोक पहुँच गए, पताल लोक के द्वार पर उन्हें उनका पुत्र मकरध्व और युद्ध में उसे हराने के बाद वह अहिरावन के पास पहुँचे। इस अहिरावन के पुझा दिये बुझा दिये जिससे हरावन की मायावी शरक्तियां समाप्त हो गई और फिर हरावनजी ने अहिरावन का वद्ध कर लिया। श्रीराम और लक्ष्मन जी को सही सलामत पता लोग से वापस लेकर आ गए उस दिन से ही हनुमान जी के पंच मुख की पूजा की जाने लगी दोस्तों पंच मुखी हनुमान जी के पांचों मुख पांच अलग-अलग दिशाओं की तरफ है एवं इनके अलग-अलग महत्तो भी बताए गए है पहला है वानर मुख यह मुख पुर्व दिशा में है यह दुश्मनों पर विजय प्रदान करता है दूसरा है गरुण मुख यह मुख पश्चिम दिशा में है यह जीवन की रुकावटों और परिशानियों का नाश करता है तीसरा है वराह मुख यह मुख उत्तर दिशा में है यह लंबी उम्र प्रसिद्धी और शक्ति देता है चोथा है नरसिंग मुख यह दक्षिर दिशा में है यह डर तनाव वा कठिनाईयों को दूर करता है और पाचवा है अश्वमुख यह मुख आकाश की दिशा में है यह समस्त मनुकामनाओं की पूर्ती करता है तो दोस्तो यह था भगवान हनुमान जी के पंचमुखी रूप धारण करने का कारण जो भी मनुश्य हनुमान जी की पंचमुखी रूप की पूजा करता है वह मनुश्य सदा धन, वैभव, बल, खुशियों से परिपून होता है तो दोस्तो यह थी हमारी आज की वीडियो हम आशा करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद, जै श्री राम